हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। भारतीय रेलवे से लंबी दूरी की यात्रा करते समय हम सभी खिड़की के बाहर मालगाड़ियां देखते ही है और कुछ कुछ जिज्ञासु लोगों के मन में इन्हें देख के यह भी ख्याल आया कि रेलवे मालगाड़ी पर डबल कंटेनर मतलब एक के ऊपर एक क्यों रखती है, क्या यह ओवरलोडिंग नहीं है? तो आज की पूरी वीडियो इसी के ऊपर होने वाली है, तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। और वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। देखिए, डबल स्टैक मतलब ट्रांसपोर्टेशन का इस्तेमाल केवल भारतीय रेलवे में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी किया जाता है। और रही बात ओवरलोडिंग की, तो नहीं, इन्हें ओवरलोडिंग नहीं कहा जा सकता। भारतीय रेलवे केवल दो डबल स्टैक कंटेनर्स ही संचालित करती है, क्योंकि यहाँ रूट इलेक्ट्रिक होने के कारण अगर ट्रिपल स्टैक कंटेनर्स यूज़ करेगी तो वो ओवरहेड इक्विपमेंट से टच हो जाएगा और शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। लेकिन विदेशों में जहाँ केवल डीजल लाइन है वहाँ ट्रिपल स्टैक का भी उपयोग किया जाता है। अब आते हैं हमारे प्रश्न पर कि क्यों डबल स्टैक का इस्तेमाल करती है भारतीय रेलवे। इसका जवाब यह है कि भारतीय रेल रूट पर रेलगाड़ियों की फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा है और एक ही पटरी पर न जाने कितनी प्रीमियम पैसेंजर, मालगाड़ी व मेल एक्सप्रेस गाड़ियां चलती हैं। सामान्यतः freight train मतलब मालगाड़ियों की लंबाई से हम सब परिचित हैं। अगर हम इन्हें एक के ऊपर एक न रखें तो इनकी लंबाई लगभग दो से ढाई किलोमीटर हो जाएगी, जिससे कि इन्हें किसी स्टेशन पर लेने में व पीछे वाली गाड़ी का संचालन करने में परेशानी होगी। दूसरा कारण यह है कि अगर इन्हें अलग-अलग ले जाए तो हर एक कंटेनर कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो जाएगा। हम आशा करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि भारतीय रेलवे मालगाड़ी पर डबल कंटेनर क्यों रखती है। अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर भारतीय रेलवे से जुड़ी सभी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।